हेलो दोस्तों, आप सबों का स्वागत है JK STUDY चैनल में। तो आप सभी को कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे और अपना ध्यान दे रहे होंगे। तो आज का जो टॉपिक है, आज हम लोग जिस का संबंधित वीडियो बनाने जा रहे हैं वो है आपका झारखंड के उद्योग, और उससे संबंधित है आज का ये प्रश्न और उद्योग उत्तर। और ये जो आज का जो सीरीज़ है वो एमसीक्यू के माध्यम से आप सबों के सामने प्रस्तुत किया जा रहा है। तो चलिए बिना किसी देरी के आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कीजिएगा जो लोग नए हैं, और वीडियो को आप लोग ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि हर एक लोगों तक पहुंच पाए ये प्रश्न और उत्तर का जो सीरीज है वो पहुंच पाए। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहला क्वेश्चन के साथ। आपके सामने है पहला क्वेश्चन, झारखंड में लौह इस्पात उद्योग कहाँ स्थापित है? आपको बताना है झारखंड में लौह इस्पात उद्योग जो है वो किस किस जगह पे स्थित है। ऑप्शन देखिए, ऑप्शन ए है बोकारो एवं धनबाद, ऑप्शन बी है जमशेदपुर एवं दुमका, और ऑप्शन सी है जमशेदपुर एवं बोकारो, और ऑप्शन नंबर डी है आपका ऑप्शन नंबर डी हजारीबाग और रांची। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी जमशेदपुर और बोकारो में आप लोग देखिएगा झारखंड का लौह इस्पात उद्योग वहां पे आपको दिखाई देगा। आपका जमशेदपुर का टिस्को में और बोकारो का बोकार, बोकारो स्टील सिटी में आपको लौह इस्पात उद्योग देखने को मिलेगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, भारत का सबसे प्रथम लोहा तथा इस्पात कारखाना कहाँ खुला था? आपको बताना है सबसे पहला, देश का पहला लोहा और इस्पात कारखाना कहाँ खुला है? ऑप्शन है दुर्गापुर, ऑप्शन बी है जमशेदपुर, ऑप्शन सी है बोकारो, ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी जमशेदपुर। झारखंड की स्टील सिटी, स्टील नगरी जमशेदपुर, और इस, इसकी, इसकी स्थापना जो हुई थी 1907 ईस्वी में हुआ था। और ये जो कारखाना है टिस्को में, टिस्को नाम से स्थापित किया गया था। और यह जो कारखाना है आपका स्वर्ण रेखा रिवर और खरखई नदी, ठीक है, खरखई नदी के आ, किनारे पे ये स्थित है ये शहर जमशेदपुर। तो चलिए और अगला क्वेश्चन हम लोग चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर तीन, Tata iron and steel company, जिसको शॉर्ट में टिस्को कहते हैं, झारखंड के किस जिले में स्थित है? जो टिस्को है, Tata iron steel company, Jharkhand के किस जिले में स्थित है? जैसे आप सबों को पता है कि जो टिस्को है वो जमशेदपुर शहर में स्थित है, लेकिन आपको बताना है कि ये जो शहर है किस जिले में स्थित है। Option A Seraikela Kharsawan, option number B Paschimi Singhbhum, option number C Purvi Singhbhum और ऑप्शन नंबर डी गुमला जिला। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी पूर्वी सिंहभूम में है आपका टिस्को फैक्ट्री। चलिए अगला question, Tata iron and steel company की स्थापना किसने की थी? आपको बताना है इस टिस्को कंपनी की स्थापना किसने की थी। ऑप्शन नंबर ए है जमशेदजी टाटा ने, ऑप्शन नंबर बी है रतन टाटा ने, ऑप्शन नंबर सी है धीरू भाई अंबानी ने, या इनमें से कोई नहीं। तो जो टाटा स्टील कंपनी है जिसको टिस्को कहते हैं वो जमशेदजी टाटा के द्वारा स्थापित किया गया और इसी के द्वारा जमशेदपुर शहर को भी बसाया गया। इसका निर्माण जमशेदजी टाटा के द्वारा कराया गया था और जो टिस्को कारखाना है उसकी स्थापना आपका 1907 में हुआ था, लेकिन काम स्टार्ट होने का बात है तो वो हुआ था आपका 1912 ईस्वी में इस फैक्ट्री में काम करना स्टार्ट हो चुकी थी। चलिए यहाँ पे थोड़ा डिस्क्रिप्शन भी दिया हुआ है, उस पर भी थोड़ा नज़र डाल लेते हैं कि क्या चीज़ दिया हुआ है। जैसे अभी मैंने आपको बताया कि टिस्को द्वारा किया गया था और जमशेदजी टाटा के द्वारा, तो इस कंपनी की स्थापना जमशेदजी टाटा के द्वारा किया गया था और आपका जो टिस्को कंपनी इसकी स्थापना 26 अगस्त 1907 ईस्वी को कराया गया था। हालांकि जमशेदजी टाटा जो है उसकी मृत्यु जो हुई थी आपका 19 मई 1904 ईस्वी को हो चुका था। वैसे इस स्थापना संस्थापक के रूप में हम लोग जमशेदजी टाटा को जानते हैं और इसकी स्थापना जो हुई थी 26 अगस्त 1907 ईस्वी की हुई थी, लेकिन इनकी जो मृत्यु है मृत्यु जो हुई है वो 19 अगस्त 1904 ईस्वी, मतलब स्थापना करने से पहले ही इसकी मृत्यु हो चुकी थी। लेकिन श्रेय आपको जमशेदपुर जमशेदजी टाटा को ही दिया जाता है। लेकिन इसके बावजूद जमशेदजी टाटा को Tata iron and steel company का संस्थापक माना जाता है, क्योंकि जो स्थापना हुई थी और उससे पहले ही उनकी मृत्यु हो चुकी थी, लेकिन संस्थापक के रूप में इनको ही माना जाता है।
दोराब जी टाटा भारतीय उद्योगपति फिलांथ्रोपिस्ट थे, ठीक है। वह जमशेद जी टाटा के बड़े भाई थे। जो आपका फिलांस फिलांथ्रोपिस्ट जो हैं वो जमशेद जी टाटा के सबसे बड़े भाई थे और टाटा समूह के एक प्रमुख संचालक के रूप में भी वे काम करते थे, मतलब उनका सहयोग देते थे। चलिए अगला है, भारत का प्रथम स्टील प्रोजेक्ट शहर मतलब किस शहर में स्थापित किया गया, आपको बताना है किस शहर में स्थापित किया गया भारत का प्रथम स्टील प्रोजेक्ट। कोलकाता में, भिलाई में, जमशेदपुर में या बोकारो में। तो ये जो चारों जो आप देख रहे हैं वो सारों चारों जगह पे आपको स्टील प्रोजेक्ट देखने को मिलता है, लेकिन भारत का जो पहला प्रोजेक्ट था वो झारखंड का स्टील नगरी जमशेदपुर में ही स्थापित किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन, टिस्को को चूना पत्थर, डोलोमाइट, फायर क्ले इत्यादि की प्राप्ति उड़ीसा के सुंदरगढ़ जिले से होती है। तो जल की प्राप्ति कहाँ से होती है आपको बताना है। आपको यहाँ पे दो क्वेश्चन नजर आ रहे होंगे, आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि टिस्को में चूना, डोलोमाइट, फायर क्ले इत्यादि जो है वे कहाँ से लाए जाते हैं। तो क्या होगा, उड़ीसा के सुंदरगढ़ से लाए जाते हैं। लेकिन प्रश्न में पूछ रहा है कि जल की प्राप्ति कहाँ से होती है, शंख नदी से, स्वर्ण रेखा खरखई से, दामोदर से, अजय से। तो इसका सही जवाब है option number B, Swarnarekha Kharkai नदी से, क्योंकि इसी नदी के किनारे ही यह शहर बसाया गया है या फैक्ट्री का निर्माण कराया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन है, झारखंड में tin plate company of India की स्थापना 1920 ईस्वी में कहाँ की गई? आपको बताना है कि टीन प्लेट कंपनी जो है उसकी स्थापना कहाँ की गई 1920 ईस्वी में। गोलमुरी जमशेदपुर में, चास बोकारो में, बरही हजारीबाग में या हटिया रांची में। तो tin plate company of India की स्थापना जो 1920 ईस्वी में की गई थी वो आपका गोलमुरी जमशेदपुर में किया गया था, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, झारखंड ट्रक निर्माण कारखाना कहाँ स्थित है? झारखंड ट्रक निर्माण कारखाना आपके कहाँ स्थित है? जमशेदपुर में, रांची में, बोकारो में, धनबाद में। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, जमशेदपुर में आपका ट्रक निर्माण कारखाना स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन, भारत का सबसे बड़ा लौह इस्पात कारखाना कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा लौह इस्पात कारखाना कौन सा है? राउरकेला इस्पात संयंत्र, बोकारो इस्पात संयंत्र, दुर्गापुर संयंत्र या इनमें से कोई नहीं। तो सबसे बड़ा लौह इस्पात कारखाना आपका ऑप्शन नंबर बी बोकारो इस्पात कारखाना जो है वो है आपका बोकारो स्टील सिटी। लेकिन अगर प्रथम का पूछा जाता है तो वो होगा टिस्को, ठीक है, टिस्को। चलिए अगला क्वेश्चन। वैसे फिर भी यहाँ पर डिस्क्रिप्शन मतलब कुछ दिया हुआ है तो उसको भी हम लोग देख लेते हैं। तो ये जो बोकारो शहर है आपका झारखंड की राज झारखंड में स्थित है। अब बोकारो स्टील बोकारो स्टील प्लांट जो है वो सोवियत की मदद से इसका निर्माण किया गया। अगर पंचवर्षीय की बात करें तो तीसरी पंचवर्षीय योजना के माध्यम से इसके निर्माण कराया गया और तीसरी पंचवर्षीय योजना जो है वो 1961 से उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी के दौरान उन्नीस ईस्वी में बोकारो स्टील कारखाना का निर्माण कराया गया था। चलिए आगे चलिए। एशिया का सबसे बड़ा स्टील संयंत्र माना जाने वाला बोकारो स्टील संयंत्र की स्थापना किस पंचीय वर्ष पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी? तो अभी हम मैंने इसका उत्तर दिया तृतीय, है ना, आपका तृतीय पंचवर्षीय योजना के माध्यम से इसका निर्माण कराया गया था। सोवियत रंग के द्वारा, सोवियत संघ के द्वारा इसका निर्माण कराया गया था 1961 से लेकर 1966 के बीच में कराया गया था। उन्नीस ईस्वी में इसका निर्माण हुआ था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस इस्पात संयंत्र को लौह अयस्क की प्राप्ति लौटा लौटती हुई मालगाड़ी से होती है? निम्नलिखित में से किस इस्पात संयंत्र को लौह अयस्क की प्राप्ति लौटती हुई मालगाड़ी से होती है? माने आपको फैक्ट्री का नाम बताना है, कारखाना का। राउरकेला, बोकारो, भिलाई या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है option number B, Bokaro steel city. चलिए अगला क्वेश्चन, झारखंड का भारी उद्योग वाला जिला कौन सा है जहां पे बहुत सारे उद्योगों को स्थापित किया गया है? तो वो कौन सा जिला है? धनबाद, बोकारो, पलामू, रांची। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, रांची में भारी उद्योग वाला जिला कहलाता है। जो आपका एच ई सी जो है वही आपका भारी उद्योग वाला स्थान है, फैक्ट्री है जो, यार ये एच ई सी जो है वो आपका रांची जिला में स्थित है।
अगला क्वेश्चन, हैवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन जिसको एच ई सी कहते हैं, झारखंड के किस शहर में स्थापित है? जो आपका एच ई सी है वो रांची में, धनबाद में, जमशेदपुर में, बोकारो में। तो ये जो फैक्ट्री है उन रांची शहर में, मतलब झारखंड की राजधानी रांची में स्थित है और यह भारत सरकार के माध्यम से और रूस एंड चेकोस्लोवाकिया के सहयोग से इस फैक्ट्री का निर्माण कराया गया था। चलिए यहाँ पे कुछ कुछ बातें दी गई है एच ई सी फैक्ट्री से संबंधित, तो उसको भी देखते हैं। जो आपका एच ई सी है, जिसको हम लोग शॉर्ट फुल फॉर्म कहते हैं हेवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन लिमिटेड या एच ई सी, तो भारतीय उद्योग कंपनी है जो इंजीनियरिंग उत्पादों विनिर्माण, परिवर्धन और प्राधिकरण करती है, ठीक है। और एच ई सी का मुख्यालय झारखंड के राज्य की राजधानी रांची शहर में स्थित है। और अगर स्थापना की बात करते हैं तो उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में इसकी स्थापना हो चुकी थी। और इस फैक्ट्री की जो स्थापना है, एच ई सी की स्थापना दूसरी पंचवर्षीय योजना 1956 से 1961 के बीच के दौरान किया गया था। और अगर उत्पादन शुरू करने की बात करें तो उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में इसका उत्पादन शुरू हो चुका था। चलिए अगला क्वेश्चन, एच ई सी की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी? तो आपको बताना है किस पंचवर्षीय योजना के द्वारा किया गया था। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, द्वितीय पंचवर्षीय योजना के द्वारा कराया गया था उन्नीस सौ चौवन से लेके इकसठ, ठीक है, के बीच में कराया गया था। और अगर स्थापना की बात करें तो उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में कराया गया था और उत्पादन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में। चलिए अभी इसका फिर से वही क्वेश्चन आ गया, इस पे हमने डिस्कस किया था उत्पादन किस वर्ष किया गया, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में इसकी उत्पादन शुरू हो चुका था। एचईसी की स्थापना किन देशों के सहयोग से की गई है? एचईसी की स्थापना आपका किस देश के सहयोग से किया गया है? ऑप्शन ए है पूर्व सोवियत रूस एंड चेकोस्लोवाकिया, इंग्लैंड एवं जर्मनी, जापान एवं रूस, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, रूस एंड चोको चेकोस्लोवाकिया के सहयोग से इसकी स्थापना की गई थी। आप अगला क्वेश्चन में देखेंगे एचईसी से संबंधित है, तो एचईसी की प्रमुख इकाइयाँ कौन-कौन सी है ये बताना है। ऑप्शन ए है फाउंड्री फोर्ज प्लांट, Heavy machine welding plant, heavy machine tools plant या उपरोक्त सभी। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी एचईसी के प्रमुख इकाई हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, झारखंड में टीन प्लेट कारखाना की स्थापना किस वर्ष हुई है? झारखंड में टीन प्लेट कारखाना, ऑप्शन नंबर ए है 1920, 1915, 1911, 1942। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए 1920 ईस्वी में टीन प्लेट कारखाना की स्थापना हो चुकी है और यह जो है आपका पूर्वी सिंहभूम में स्थित है। ठीक है, पूर्वी सिंहभूम में स्थित है टीन प्लेट कारखाना। चलिए अगला क्वेश्चन, झारखंड राज्य में प्रथम सीमेंट उद्योग की स्थापना 1921 ईस्वी में कहाँ हुई थी? झारखंड राज्य में प्रथम सीमेंट उद्योग की स्थापना जो 1921 ईस्वी में हुई थी वो कहाँ हुई थी? ऑप्शन ए बंजारी में, ऑप्शन बी जपला में, ऑप्शन सी खलारी में या ऑप्शन नंबर डी झिंक पानी में। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी जपला में। और ये जो जपला है झारखंड के एक जिला है पलामू, वहीं पे यह जिला स्थित है, माने शहर स्थित है। और यह जो है सोन नदी के किनारे में स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन, चलिए इससे संबंधित है, यहाँ पे इसको भी देख लेते हैं। जो जपला है, जो सीमेंट उद्योग है, उसकी स्थापना आपका उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में हो चुकी थी। और इसके अलावा जपला के अलावा झिंक पानी जो पश्चिमी सिंहभूम में है, जमशेदपुर पूर्वी सिंहभूम, डेमोटांड़ जो हजारीबाग में है, खलारी जो रांची में है, बोकारो एवं सिंदरी जो धनबाद में है, तो वहाँ वहाँ भी आपको सीमेंट उद्योग कारखाना देखने को मिलेगा। लेकिन प्रथम की बात करेंगे तो वो आपका जपला होगा। और जमशेदपुर में है एक लाफार्ज नाम का सीमेंट जो काफ़ी चर्चित है, काफ़ी परिचित है। तो ये कारखाना जो है जो लौह इस्पात के प्राप्त होने वाले अवशिष्ट पूर्णतः आधारित है। मतलब यहाँ पे जो लौह अयस्क के द्वारा जो प्राप्त होने वाले जो अवशिष्ट पदार्थ हैं उनके द्वारा इस सीमेंट का भी निर्माण कराया जाता है। चलिए अगला है, जपला सीमेंट संयंत्र किस जिले में स्थित है? अभी ही मैंने आपको बताया, पलामू में स्थित है और यह सोन नदी के तट पर स्थित है। चलिए ज़्यादा इस पर डिस्कस नहीं करते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। झिंक पानी सीमेंट संयंत्र किस जिले में स्थित है? झिंक पानी सीमेंट संयंत्र पूर्वी सिंहभूम, रांची, पश्चिमी सिंहभूम या धनबाद में? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, पश्चिमी सिंहभूम में आपका झिंक पानी सीमेंट फैक्ट्री स्थित है। अगला क्वेश्चन है, सिंदरी सीमेंट संयंत्र किस जिले में स्थित है? सिंदरी सीमेंट संयंत्र आपके बोकारो, धनबाद, गिरिडीह, गोड्डा। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, गो धनबाद जिला में यह सिंदरी नामक स्थान सिंदरी सीमेंट संयंत्र स्थित है। अगला है, लाफार्ज सीमेंट संयंत्र किस जिले में अवस्थित है? लाफार्ज सीमेंट संयंत्र आपका झिंकपानी, जमशेदपुर, सिंदरी, इनमें से कोई नहीं। तो ये जो सीमेंट कारखाना है लाफार्ज का, वो जमशेदपुर जो पूर्वी सिंहभूम में स्थित है वहाँ स्थित है। अगला क्वेश्चन है, खलारी सीमेंट संयंत्र की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? खलारी सीमेंट संयंत्र की स्थापना एसीसी, बीसीसी, एसएससी या इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, एसीसी के द्वारा खलारी सीमेंट संयंत्र की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है, डेमोटांड़ स्थित सीमेंट संयंत्र किस जिले में स्थित है? डेमोटांड़ सीमेंट संयंत्र आपका रांची, कोडरमा, हजारीबाग या गुमला। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, हजारीबाग में है आपका डेमोटांड़ सीमेंट संयंत्र आपका है। अगला है, सिंदरी किस लिए प्रसिद्ध प्रसिद्ध है? जो सिंदरी है जो धनबाद में स्थित है वो किस लिए प्रसिद्ध है? उर्वरक के लिए, अल्युमिनियम के लिए, तांबा के लिए, इनमें से कोई नहीं। तो सिंदरी जो है आपका उर्वरक के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। अगला है, सिंदरी जिस जो धनबाद में है, सिंदरी उर्वरक संयंत्र की स्थापना किस वर्ष की गई थी? सिंदरी उर्वरक संयंत्र जो धनबाद में है इसकी स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन देखिए 1948, उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ तिरसठ। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर आपका बी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब होगा।
अगला है, सिंदरी उर्वरक संयंत्र की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? सिंदरी उर्वरक संयंत्र की स्थापना भारतीय इस्पात प्राधिकरण के द्वारा, फर्टिलाइजर कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा, दामोदर घाटी निगम के द्वारा या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है सिंदरी उर्वरक संयंत्र की जो स्थापना जो है वो फर्टिलाइजर कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा, उनके सहयोग के द्वारा किया गया था। सिंदरी उर्वरक संयंत्र की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के के पास गई? ऑप्शन देखिए, क्वेश्चन देख लीजिए और एक बार। सिंदरी उर्वरक संयंत्र की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के पास गई? मतलब आपको बताना है किस पंचवर्षीय योजना के माध्यम से इसकी स्थापना की गई थी। ऑप्शन है प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, प्रथम पंचवर्षीय योजना के द्वारा सिंदरी उर्वरक संयंत्र की स्थापना किया गया था। और ये आज का आखिरी क्वेश्चन, इंडियन एक्सप्लोसिव फैक्ट्री की स्थापना 5 नवंबर 1955 को झारखंड के किस स्थान पर की गई थी? इंडियन एक्सप्लोसिव फैक्ट्री की स्थापना जो 5 नवंबर 1955 ईस्वी को हुआ है, झारखंड के किस स्थान पर है? रांची में, धनबाद में, गोमिया में, जमशेदपुर में। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, गोमिया में आपका इंडियन एक्सप्लोसिव फैक्ट्री की स्थापना की गई है। तो चलिए इसी के साथ आज के इस वीडियो को मैं यहाँ पे समाप्त करता हूँ। वीडियो आप सबों को कैसा लगा? वीडियो के माध्यम से बहुत सारी बातें हैं जो जानने मिली होंगी, तो उन सारी बातों के लिए मैं आप सबों को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं और आप सबों से निवेदन करता हूं कि वीडियो को आप लोग ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल में जो नए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। और मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान दीजिए, सुरक्षित रहिए और खुश रहिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।